हेलो फ्रेंड्स, आप देख रहे हैं आपका चैनल Share Bazar विद Ayush और बात करेंगे इस वीडियो में 19 अप्रैल यानी आज की ग्रे मार्केट प्रीमियम के बारे में। मैनकाइंड फार्मा को लेकर दोस्तों सबसे बड़ा अपडेट है, जो डेट्स है वो अब फाइनलाइज हो चुकी है, प्राइस बैंड जो है वो फाइनलाइज हो चुका है। तो इन दोनों के बारे में बात करेंगे because Mankind pharma IPO अपने आप में काफ़ी बड़ा इशू है और इसके बारे में आपको जो सबसे इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन है वो वीडियो में पता चलने वाली है। तो मैनकाइंड फार्मा के बारे में बात करेंगे। अभी दो जो S M E I P O open है जिसमें Retina paints and quick touch technologies, इसके बारे में बात करने वाले हैं because इन दोनों एस एम ईज में क्या पैसा लगाना चाहिए। तो वीडियो काफ़ी इंपॉर्टेंट होने वाला है, ग्रे मार्केट के अंदर अपने आप में काफ़ी शानदार तेज़ी है, तो वीडियो को आपको पूरा ज़रूर देखना है। फर्स्ट टाइम फ्रेंड्स अगर अपने चैनल को विजिट किया है, चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब आप लोग कर लीजिएगा। So friends, Mankind pharma, Mankind pharma IPO open होने वाला है दोस्तों 25 अप्रैल से 27 अप्रैल के बीच में। जी हाँ, 25 अप्रैल से 27 अप्रैल के बीच में बेसिकली ये इशू जो है वो आपको ओपन होता हुआ नजर आएगा और अपने आप में दोस्तों काफ़ी इंपॉर्टेंट इशू होने वाला है मैनकाइंड फार्मा। देखिए बहुत बड़ी बात है कि, आ, हाल फिलहाल के अंदर इतने कोई बड़े इश्यूज निकल के नहीं आए हैं जितना बड़ा इशू मैनकाइंड फार्मा होने वाला है। अब कंपनी के बारे में थोड़ा सा इन्फॉर्मेशन अगर हम समझ ले ब्रीफ में, तो ये बात ध्यान रखिएगा कंपनी का काम क्या है। दोस्तों जो कंपनी का काम है वो किसका है, कंपनी बेसिकली यहाँ पर डेवलप, मैन्युफैक्चर और मार्केट करती है फार्मास्यूटिकल फॉर्मुलेशंस। बेसिकली एक फार्मा कंपनी है, ये तो आप सबको पता ही है बिकॉज अपने आप में मैनकाइंड जो है वो काफ़ी फेमस ब्रांड है एंड डेफिनेटली यहाँ पर कंपनी का काफ़ी बढ़िया ट्रैक रिकॉर्ड रहा है पिछले कुछ समय का, जो अपने आप में बहुत बढ़िया बात है। तो मैनकाइंड फार्मा 1991 में जो इनकॉर्पोरेट हुई थी कंपनी, वो अपना इनिशियल पब्लिक ऑफरिंग जो है वो लेके आने वाली है इस मार्केट के अंदर। अब इन्फॉर्मेशन कौन-कौन सी है इंपॉर्टेंट वो आप समझ लीजिए, क्योंकि एक बात ध्यान रखिएगा कि इसके बारे में डिटेल वीडियो, जी हाँ डिटेल वीडियो जो है वो चैनल पर जल्द अपलोड होगा, जिसमें हम बात करेंगे काफ़ी कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स के बारे में, क्योंकि कंपनी के प्लस क्या है, यानी कंपनी के प्रोस क्या है और कंपनी के कॉन्स क्या है, कंपनी में कौन सी काफ़ी बढ़िया काबिलियत है और कौन सी खामियां है, वो समझना काफ़ी ज़रूरी है। क्योंकि ये जैसा मैंने कहा कि ये इशू जितना बड़ा है ये बहुत ज़्यादा ज़रूरी हो जाता है कि क्या पैसा लगाना सही है, क्योंकि हाल फिलहाल के अंदर आपको पता है जो वैल्यूएशन गेम हुआ है और हाल फिलहाल के अंदर जो I P Os list हुए हैं, ये अपने आप में काफ़ी ज़्यादा चिंता पैदा करता है इन्वेस्टर्स के बीच में। क्योंकि सबसे मोस्ट इंपॉर्टेंट बात क्या है कि क्या एक इंडिविजुअल इन्वेस्टर का पैसा बन रहा है, अगर नहीं बन रहा है तो डेफिनेटली अवॉइड करने में भी ज़्यादा संकोच नहीं होना चाहिए। ठीक है, तो इन्फॉर्मेशन के बारे में बात कर लेते हैं। तो डिटेल्स क्या है, डिटेल्स यही है कि ये इशू जो है वो 25 अप्रैल से ओपन होने वाला है और 27 अप्रैल तक ओपन रहेगा। एक रुपये पर शेयर का दोस्तों इसका फेस वैल्यू होने वाला है, यानी ये इशू जो है वो सबसे इंपॉर्टेंट तो मंडे को ओपन होगा और ये क्लोज कब होगा, वेडनेसडे को, यानी 3 दिन का इशू रहने वाला है, 25, 26 एंड 27। अब अगर और आगे चलते हैं तो दोस्तों जो इसका प्राइस बैंड कंपनी द्वारा तय किया गया है वो किया गया है 1026 से 1080 का।
1026 से 1080 रुपीज़ का प्राइस बैंड है। तेरह शेयर्स का एक लॉट आपको मिलने वाला है, ये बात ध्यान रखिएगा। यानी एक लॉट में आपको कितने शेयर्स मिलेंगे टोटल? कुल मिला के थर्टीन थर्टीन शेयर्स मिलने वाले हैं एक लॉट के अंदर। अब यहाँ पर जो सबसे बड़ी बात है वो है दोस्तों इस इशू का साइज़। जी हाँ, इस इशू का साइज़ अपने आप में काफ़ी ज़्यादा बड़ा है। कुल मिला के दोस्तों जो इशू है वो आपको फोर थ्री टू सिक्स करोड़, जी हाँ, चार हज़ार तीन सौ छब्बीस करोड़ का रहता हुआ देखने को मिलेगा। अपने आप में काफ़ी बड़ा इशू है चार हज़ार तीन सौ छब्बीस करोड़ का। और सबसे बड़ी बात क्या है, ये पूरा का पूरा ओ एफ एस है, यानी ऑफर फॉर सेल, यानी कंपनी के एग्जिस्टिंग इन्वेस्टर्स जिसमें कंपनी ने पैसा लगाया था, जिन इन्वेस्टर्स ने, वो बेसिकली अपना माल यहाँ पर बाज़ार के अंदर लोड करते हुए नजर आ रहे हैं और वो खुद बेचते हुए नजर आ रहे हैं। ये बात इंपॉर्टेंट है जो आपको पता होनी चाहिए कि कंपनी खुद लेके नहीं आई है, कंपनी के प्रमोटर्स का कह सकते हैं अभी आईपीओ ला, लाने का कोई यहाँ पर विचार नहीं था, उनको कोई फ्रेश इशू नहीं चाहिए था, ना ही कुछ कंपनी के लिए पैसे चाहिए थे। बट यहाँ पर जो एग्जिस्टिंग इन्वेस्टर्स है जिन्होंने पैसा लगाया होगा वो दोस्तों यहाँ पर डेफिनेटली अपना स्टेक यहाँ पर ऑफलोड करना चाहते हैं मार्केट के अंदर, ये आप मान के चलिए। अब रिजर्वेशन किस प्रकार से, ये भी हमारे लिए समझना काफ़ी इंपॉर्टेंट है। तो देखिए रिजर्वेशन कुछ इस प्रकार से है कि यहाँ पर क्यू आई बीस को पचास परसेंट ऑफ द ऑफर मिलेगा, क्यू आई बीस को दोस्तों fifty percent of the offer मिलने वाला है। फिर जो रिटेल है जो हमारे लिए सबसे इंपॉर्टेंट है, twenty five percent of the offer मिलेगा। रिटेल को पैंतीस परसेंट, एच एन आई को पंद्रह परसेंट जो ऑफर है वो मिलेगा और पचास परसेंट ऑफर जो है वो मिलने वाला है दोस्तों यहाँ पर क्यू आई बीस को। तो इस प्रकार से यहाँ पर ऑफरिंग की गई है। ये बात ध्यान रखिएगा, फ्राइडे यानी जो डेट होने वाली है इसके एंकर इन्वेस्टर्स की, वो दोस्तों रहेगी ट्वेंटी सेकेंड अप्रैल। जी हाँ, ट्वेंटी थर्ड ट्वेंटी फोर्थ को तो मार्केट ऑफ है, तो ट्वेंटी फिफ्थ को यहाँ पर आईपीओ खुलेगा और ये जो इशू है उसका 22 अप्रैल को एंकर पोर्शन ओपन होगा। जैसा मैंने कहा कि इसके बारे में हम डिटेल बात करेंगे, बट हाँ ये इन्फॉर्मेशन जो आपको पता होनी चाहिए। अब दोस्तों gmp पे बात कर लेते हैं और बाकी के आईपीओ पे बात कर लेते हैं जो ओपन है अभी। तो Mankind Pharma, Mankind Pharma की करंट जो ग्रे मार्केट है वो करीबन आठ परसेंट के आसपास दिख रही है आपको। जी हाँ, आठ परसेंट के आसपास है, एटी सेवन रुपीज़ पे करंट ग्रे मार्केट चल रही है। अपने आप में काफ़ी बढ़िया है, कोई मेजर दिक्कत नहीं है और आठ परसेंट के आसपास का फायदा मान के चल सकते हैं वन वन सिक्स सेवन के आसपास। अभी देखिए इनिशियल है, अगेन मैं जैसा कहा इनिशियल जो ग्रे मार्केट है, मैं आपको अभी यही कहूँगा कि उस पर ज़्यादा भरोसा नहीं करना है। क्यों नहीं करना है? क्योंकि हाल फिलहाल के अंदर जो आईपीओ आए हैं उनकी जो इनिशियल ग्रे मार्केट थी और उसके बाद जो लिस्टिंग पे हुई बहुत ज़्यादा मेजर डिफरेंस था, और इसीलिए कहूँगा कि अभी इनिशियल ग्रे मार्केट पे ज़्यादा भरोसा नहीं करना है, ये आपको मैं खुद ही कह रहा हूँ। ज़रूर एक अंदाज़ा लगाने के लिए सही है, बट हाँ ये है कि अभी हाल फिलहाल के अंदर जो ग्रे मार्केट, जब मार्केट्स के अंदर आईपीओ आते हैं, जब ओपन हो जाते हैं और जब सब्सक्रिप्शन लो निकल के आता है तो ये एकदम से पलट जाती है और हो सकता है कि ये पचास चालीस तीस भी आ जाए। लेकिन अगर अच्छा सब्सक्रिप्शन निकल के आ गया तो फिर बात दूसरी है। बाकी दूसरा इशू जो है वो है RETINA PAINTS का। RETINA PAINTS का दोस्तों जो करंट ग्रे मार्केट है वो कह सकते हैं तीन रुपये के आसपास है, दस परसेंट के आसपास का ग्रे मार्केट दिख रहा है, बट कोई मेजर यहाँ पर मुझे लगता नहीं कि कुछ खास दमखम अभी दिख रहा है। दस परसेंट ज़रूर ग्रे मार्केट है, लेकिन यही है कि अगर आप में रिस्क की एपेटाइट है तो ही इस आईपीओ के अंदर लगाइएगा। ये बात ध्यान रखिएगा, चौबीस अप्रैल को ये इशू क्लोज हो जाएगा।
आज ही खुला है वैसे तो RETINA PAINTS, लेकिन ठीक है, देखते हैं सब्सक्रिप्शन किस प्रकार का निकल के आता है। क्विक टच टेक्नोलॉजीज की अगर बात करें तो क्विक टच टेक्नोलॉजीज, जी हाँ, क्विक टच टेक्नोलॉजीज का करीबन चार रुपये के आसपास का ग्रे मार्केट है, साढ़े छः परसेंट के आसपास का ग्रे मार्केट है, ठीक है। आ, ये इशू दोस्तों 21 अप्रैल को, ये बात ध्यान रखिएगा, क्लोज हो जाएगा। बाकी ए जी यूनिवर्सल पाँच रुपये के आसपास की ग्रे मार्केट है। ये इशू भी दोस्तों जल्द ही मार्केट्स में लिस्ट होने वाला है, ये बात ध्यान रखिएगा। ट्वेंटी फोर्थ ऑफ अप्रैल को इसकी लिस्टिंग है मार्केट्स के अंदर। पेटेज फिटवेल ट्यूब कंपोनेंट्स करीबन माइनस फाइव की ग्रे मार्केट चल रही है, कुछ खास इंटरेस्ट नहीं दिख रहा है और ये इशू 21 अप्रैल को मार्केट्स में लिस्ट होने वाला है। लेकिन जो मेजर हमारे लिए इंपॉर्टेंट बात है वो अभी Mankind Pharma को लेकर है। Mankind Pharma इशू जो है वो जल्द मार्केट्स में आपको ओपन होता हुआ नजर आएगा। अब देखते हैं किस प्रकार का पैसा निकल के आता है इस इशू के अंदर। तो इस वीडियो में इतना ही था, होपफुली वीडियो बढ़िया लगा होगा। Thank you friends for watching this.